नमस्कार दोस्तों, मैं Omprakash Prajapati. हर साल कार्तिक माह की अमावस्या के दिन दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। पूरे देश ही नहीं बल्कि विश्व में ये पर्व बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। दिवाली शरद ऋतु के हर वर्ष मनाए जाने वाले एक प्राचीन सनातन त्यौहार है। इस साल दीपों का ये त्यौहार पर्व 24 अक्टूबर को है। इस दिन लोग मां लक्ष्मी की पूजा करके जीवन में सुख समृद्धि आने की कामना करते हैं। दिवाली की रात घरों में दियों और लाइटों से रोशन किया जाता है। हर तरह दिवाली की धूम और जगमग करती लाइटें दिखाई देती हैं। दीपावली खुशियों, उमंग और उल्लास का त्यौहार है। लोग शाम को एक दूसरे के घर जाते हैं, मिठाइयाँ और उपहार देकर दिवाली की शुभकामनाएं देते हैं। लेकिन सोशल मीडिया पर बधाइयों का सिलसिला पहले ही शुरू हो जाता है। माना जाता है कि दिवाली के दिन अयोध्या के राजा राम अपने चौदह वर्ष के वनवास के पश्चात लौटे थे। अयोध्या वासियों का हृदय अपने परम प्रिय राजा के आगमन से प्रफुल्लित हो उठा था। श्री राम के स्वागत में अयोध्या वासियों ने घी के दीपक जलाए। कार्तिक मास की सघन काली अमावस्या की वह रात्रि दियों की रोशनी से जगमगा उठी। तब से आज तक भारतीय प्रतिवर्ष यह प्रकाश पर्व हर्ष व उल्लास से मनाते हैं। भारतीयों का विश्वास है कि सत्य की सदा ही जीत होती है, झूठ का नाश होता है। दीपावली स्वच्छ व प्रकाश का पर्व है। कई सप्ताह पूर्व दिवाली की तैयारियां आरंभ हो जाती हैं। लोग अपने घरों, दुकानों आदि की सफाई का कार्य आरंभ कर देते हैं। घरों में मरम्मत, रंग रोगन, सफेदी आदि के भी कार्य होने लगते हैं। लोग दुकानों को भी साफ सुथरा कर सजाते हैं। दीपावली से पहले ही घर, मोहल्ले, बाजार सब साफ सुथरे और सजे धजे से नजर आते हैं। मैं Omprakash Prajapati True Media समूह की ओर से True Media के दर्शकों, पाठकों, साहित्यकारों, साहित्य प्रेमियों, पत्रकारों, चाहने वालों, शुभचिंतकों, आलोचकों, मित्रों को दीपावली, गोवर्धन पूजा, भाई दूज और छठ पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। दोस्तों, किसी ने कहा है, धन धान्य से भर जाए घर, हो वैभव अपार, खुशियों के दीपों से सज्जित हो सारा संसार, आंगन बिराजे लक्ष्मी, आओ करे सत्कार, आंगन में भर दे उजाला, दीपों का ये त्यौहार। और दो लाइनें आपको सुनाता हूँ। बनाकर दिए मिट्टी के जरा सी आस मैंने पाली है, मेरी मेहनत को खरीदो लोगों, मेरे घर भी दिवाली है। आइए इनका सहयोग करें और इस दिवाली पर सिर्फ मिट्टी के दिए जलाएं। आप सभी को दीपावली पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। नमस्कार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को Like करें।